धरातल पर हमारी एजेंडा दिखाई पड़ रही है तो वो लोग अपना बहाना ढूँढने का काम कर रहे हैं। दो तीन एजेंडा है, उस ओर जो है हमारा समाज जो है धीरे धीरे बढ़ रहा है, विरासत को देख रहे हैं और जिनकी जो बातें आती है तरह तरह के करते हैं। उन वंदना करने के बाद ही जो है अपनी दिनचर्या का प्रारंभ करते हैं।
नमस्कार, मेरा नाम सदनजड़, आप देख रहे हैं ek news24। हमारे साथ बातचीत करने के लिए भारतीय जनता पार्टी के विधायक वीरेंद्र कुमार हैं। जब आंदोलन चल रहा था राम मंदिर का, तो उस समय पुरुषों के साथ महिलाएँ कंधे में कंधे हाथ मिलाकर, कंधे में कंधे मिलाकर राम मंदिर आंदोलन में साथ दे रहे थे। आरोप ये है, जदयू के महासचिव हैं राजीव रंजन, उन्होंने कहा है कि महिलाएँ कहीं दिखाई नहीं दे रही हैं प्राण प्रतिष्ठा में।
ये आरोप बेबुनियाद है और उन लोग का जो है इसके नाम पर भी तुष्टिकरण, राजनीतिक में राजनीति ढूंढ रहे हैं। आज हर लोग जो है सहर्ष खुशी का माहौल बना मना रहे हैं, सांस्कृतिक जो है विरासत को देख रहे हैं और जिनकी जो बातें आती है तरह तरह के करते हैं, उन बातों पर जो है भारतीय समाज जो है ध्यान नहीं दे रही है।
राजद का भी आरोप है कि राम मंदिर में राम कम दिख रहे हैं अयोध्या में और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ज़्यादा दिख रहे हैं।
वो लोग कभी हम लोग को उपहास उड़ाते थे, आज जब हकीकत में धरातल पर हमारी एजेंडा दिखाई पड़ रही है तो वो लोग अपना बहाना ढूँढने का काम कर रहे हैं। यही लोग न कहते थे मंदिर वहीं बनाएँगे, तारीख नहीं बताएँगे। आज मंदिर भी बन गया है, भगवान की प्राण प्रतिष्ठा भी हो रही है, तो तरह तरह की बात निकाल रहे हैं, इसका कोई अर्थ नहीं है। हम लोग उन बातों की ओर नहीं ध्यान देते हैं।
एक आरोप कांग्रेस का भी है। कांग्रेस का कहना है कि राम मंदिर एक एजेंडा है, 2024 लोकसभा चुनाव पास है, अधूरा अभी राम मंदिर है, अभी बना भी नहीं है सही ढंग से, और ये लोग प्राण प्रतिष्ठा करने लगे।
राम मंदिर हम लोग तो एजेंडा है ही, ये आज की बात है क्या? भारतीय जनता पार्टी का जब पदार्पण हुआ तो उसी समय से एजेंडा तीन सौ तीन सौ सत्तर एजेंडा हमारा था, राम मंदिर एजेंडा है और दो तीन एजेंडा है, उस ओर जो है हमारा समाज जो है धीरे धीरे बढ़ रहा।
एक आरोप ये है कि जो पार्टी माता जानकी का सम्मान नहीं कर पाए, वो संगठन की महिलाओं का क्या सम्मान करेंगे।
ऐसा है। हम्म? हम लोग एकात्मता स्त्रोतम में प्रातः संस्मरणीय जो है वंदना करने के बाद ही जो है अपनी दिनचर्या का प्रारंभ करते हैं। हम्म? राधे कृष्ण सीताराम, इस तरह की बात जो हम लोग की जो है दिनचर्या में है।
आप सुन रहे थे भारतीय जनता पार्टी के विधायक वीरेंद्र कुमार को। इन्होंने साफ तौर पर कहा कि हाँ, मेरा तो एजेंडा ही था, जब हम लोग का पार्टी जब उदय हुआ था उसी टाइम से हम लोग धारा 370 का आ, हम लोगों का टारगेट था और राम मंदिर का, तो आज हमने धारा 370 भी कंप्लीट किया और आज राम मंदिर और पूरे देश और दुनिया देख रही है राम मंदिर को, और ये लोग विरोध कर रहे हैं, कहीं भी महिला का विरोध नहीं कर रहे हैं। आपने देखा होगा कि किस तरीके से हम लोग महिलाओं का सम्मान करते हैं। बहरहाल इस खबर में इतना ही। अन्य खबर के लिए आप बने रहिए ek news24 पर। बड़े सहयोगी आशुतोष सिंह के साथ मैं सदनजी पटना।